तो जब आज हमको क्या करना है कि जो हमने क्षैतिज या जो ऊर्ध्वाधर प्रत्यास्थ डोरी जो हमने पढ़ा है उसके कुछ क्वेश्चन हम बनाएँगे। एक या दो क्वेश्चन हम आज देखने वाले हैं इस लेक्चर में, जो इम्पोर्टेंट हैं, जो आए हुए हैं परीक्षा में, वो हम यहाँ पर देखते हैं। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट मुझे लगता है कि हाँ ये पूछ सकता है, वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। ठीक है, हाँ, तो क्वेश्चन है, प्राकृतिक लंबाई एल की एक हल्की प्रत्यास्थ डोरी एक सिरे से लटकी है, एक सिरे से लटकाई गई है और दूसरे सिरे दूसरे सिरे पर द्रव्यमान m के कण उत्तरोत्तर बांधे जाते हैं, बांधे जाते हैं। यदि यदि दो भारों के संगत, दो भारों के संगत आवर्तकाल आवर्तकाल T1 और T2 हैं तथा स्थैतिक विस्तार स्थैतिक विस्तार C1 और C2 हैं, C2 हैं, तो दर्शाइए कि, तो दर्शाइए कि, कि g into T one square minus T two square is equals to four pi square C one minus C two. ठीक है, ओके, तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक तो क्या है, क्वेश्चन गलत छपा हुआ है आपकी बुक में। इसमें क्या है, द्रव्यमान m1 और m2, द्रव्यमान m1 और m2 के कण उत्तरोत्तर बांधे जाते हैं, ये यहाँ पर गलती है, ठीक है। तो इसको सुधार लीजिएगा अपनी बुक में, बुक के पेज नंबर 225 पर ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें इसको सुधार लीजिएगा। तो इसको बनाते हैं हम, ठीक है। अब हमको मालूम है कि जो इक्वेशन ऑफ मोशन रहता है vertical VERTICAL STRING का, यानी कि ऊर्ध्वाधर प्रत्यास्थ डोरी की गति का m द्रव्यमान के कण के लिए, द्रव्यमान के कण के लिए समीकरण, समीकरण क्या होता है भाई? समीकरण m द्रव्यमान का यदि कण है तो गति का समीकरण कैसे दिया जाता है? गति का समीकरण होता है d square x by d t square is equals to minus lambda upon A M x, या फिर लैम्डा अपॉन ए एम की वैल्यू भी पिछले एक इक्वेशन क्वेश्चन में हमने बनाई थी। लैम्डा अपॉन ए एम की वैल्यू क्या होती है? जी अपॉन बी, ठीक है। लैम्डा अपॉन ए एम इसकी वैल्यू होती है जी अपॉन बी, यानी क्या लिख सकते हैं? Minus g upon b x, ऐसा हम लिख सकते हैं, ठीक है। और इस गति का आवर्तकाल जो होता है, इस गति का आवर्तकाल, गति का आवर्तकाल जो होता है वो किस तरीके से दिया जाता है? Two pi upon root G upon B, यानी क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा two pi root B upon G, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि ये जो आवर्तकाल है ये m से स्वतंत्र है। ये क्या है? M से स्वतंत्र है, यानी कि, कि किसी भी भार का कण आप इसमें बांधेंगे यदि वह प्रत्यास्थता की सीमा के अंदर है, ठीक है, प्रत्यास्थता की सीमा के अंदर ही सारी बात हो रही है, प्रत्यास्थता की सीमा के अंदर है तो ये समीकरण हमको मिलेगा जो कि द्रव्यमान से क्या है, स्वतंत्र है। तो हमारे क्वेश्चन के हिसाब से हमको क्या-क्या दिया हुआ है, हमको संगत आवर्तकाल क्या दिए हुए हैं, टी वन और टी टू, और जो विस्तार है हमको क्या दिया हुआ है, सी वन और सी टू हमको दिया हुआ है। तो हमारे इस इक्वेशन से, इस इक्वेशन से इसको हम नंबर एक दे देते हैं, तो एक क्या होगा, एक प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार निम्न रूप ले लेगा, निम्न रूप लेगा। जहाँ पे b क्या था हमारा, b था, b क्या था विस्तार, और g तो गुरुत्वाकर्षण का त्वरण है तो वो तो सेम रहेगा। तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, पहला जो रहेगा T1 वो किसके बराबर मिलेगा, two pi root of C one upon G, और T2 किसके बराबर मिलेगा, two pi upon C two upon G. ठीक है, यहाँ पे b क्या है, विस्तार है, b क्या है आपका स्थैतिक विस्तार। ठीक है, अब स्क्वायर करके माइनस कीजिए क्योंकि हमको इसी की वैल्यू निकालनी है, दोनों के स्क्वायर का क्या निकालना है, माइनस, बस निकाल दीजिए तो यह आ जाएगा आपका T one square is equals to T one square हो जाएगा four pi C one upon G, और टी टू स्क्वायर हो जाएगा four pi C two upon G, यानी हमको मिल जाएगा T one square minus T two square is equals to four pi upon G common निकल गया C one minus C two, यानी कि प्रूफ हो गया G T one square minus T two square is equals to four pi C one minus C two. ये आपका क्या आ गया, आंसर आ गया। ठीक है, इस तरीके से ये सवाल बनेगा, बहुत सरल है, बस आपको क्या याद रखना है, फॉर्मूला आपको याद रखना है, फॉर्मूला याद होगा तो ये सवाल आपका बन जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, एक और सवाल देखते हैं। ये भी बहुत बार पूछा गया है सवाल, रविशंकर में बहुत बार आया हुआ है, तो इसको बना लेते हैं हम। क्वेश्चन है, क्वेश्चन है एक प्रत्यास्थ डोर जिसका ऊपर का सिरा स्थिर किया गया है, स्थिर है के नीचे के सिरे पर दो पिंड M तथा M डैश बांधे जाते हैं, बांधे जाते हैं। विराम अवस्था से, विराम अवस्था से M डैश नीचे गिर जाता है, नीचे गिर जाता है तो दर्शाइए दर्शाइए कि डोर के डोर के ऊपर के सिरे से m की दूरी a plus B plus cos root G upon B into T होगी, जहाँ a door की प्राकृतिक लंबाई प्राकृतिक लंबाई B तथा C विस्तार किसके लिए? M तथा M dash के लिए। के लिए। ठीक है? यानी हमने क्या किया है, इसको ज़रा चित्र से समझते हैं। पहले ये जो हमको दिया हुआ है उसका हम क्या बनाते हैं, एक फिगर बनाते हैं। सॉल्यूशन देखिए इसका। सबसे पहले क्या हो रहा है यहाँ पर कि जब शुरुआत की अवस्था है तब ये एक सिरा फिक्स है और एक डोर हमने लटका के रखी है जिसकी प्राकृतिक लंबाई कितनी है, ए है। प्राकृतिक लंबाई कितनी है, ए। ये ए पॉइंट हमने माना और ये ओ माना, तो ओ ए ये प्राकृतिक लंबाई है, प्राकृतिक लंबाई जो कि कितनी दी हुई है हमको, ए। ठीक है, उसके बाद फिर हम इसमें क्या बांध रहे हैं, एम द्रव्यमान का एक कण बांधे, तो एम द्रव्यमान के कण बांधने पर ये पहुंच जाता है बी पर, या इसको मैं बी के बजाय अच्छा बी रहने देते हैं। यहाँ पर एम द्रव्यमान का कण बांधने से जो दूरी हमको मिलती है वो क्या है, बी, यानी ओ बी बराबर बी। यह है विस्तार किसके कारण, विस्तार एम के कारण। ठीक है, और फिर जब एम डैश बांध देते हैं तो कहाँ पहुंच जाता है, ये सी पर पहुंच जाता है, जहां पर बी सी जो है, बी सी वो किस क्या है, स्मॉल सॉरी सॉरी सी क्या है, विस्तार किसके कारण, विस्तार है एम डैश के कारण, एम डैश के कारण। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एम और एम डैश दोनों बंधे हुए हैं। और इसके बाद क्या होता है कि ये एम डैश फेल ऑफ हो जाता है, एम डैश नीचे गिर जाता है। माना एम डैश नीचे गिर गया, नीचे गिरता है। अब नीचे गिरता है तो क्या होगा कि ये जो स्ट्रिंग है यहाँ तक फैला हुआ था तो ये कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। ये कहाँ तक जाएगा, ऊपर खिसकेगा। ऊपर खिसकेगा तो ये क्या करेगा, इस बिंदु को क्रॉस करेगा और इस तरीके से ये क्या करेगा, सरल आवर्त गति करने लगेगा ऊपर और नीचे की ओर, ऊपर और नीचे की ओर। तब पिंड तब पिंड एम के कारण के कारण डोरी में प्रत्यास्थ गति, डोरी में सरल आवर्त गति आवर्त गति होती है होती है। ठीक है, इन्हें बॉबिंग एक्शन करेगा, जैसे लाई लप्पा करता है तो ये इस तरीके से हमारा बनेगा। ये आपका कहाँ तक, यहीं तक रहेगा। ये इसकी साम्य अवस्था है। ये आपका ए हो गया पॉइंट, ये ओ आ गया, ये आपका बी आ गया, एक्सटेंशन है बी, ओरिजिनल है ये, और यहाँ पर लटका है एम, जिसका भार कहाँ लगेगा, नीचे की ओर। ठीक है, तो ये हमारा एक चित्र के रूप में इसको हमने क्या किया, दिखा दिया। ठीक, अब यहाँ पर क्या-क्या बल लग रहे हैं हमारे, वो हम देख लेते हैं। हमारे बल जो हैं वो क्या-क्या लग रहे हैं, ये चीज़ हम देख लेते हैं। तो M क्या करेगा, साम्य अवस्था में वापस गति करेगा। तो हम मानते हैं T समय के पश्चात, समय के पश्चात M की स्थिति, की स्थिति क्या है, X है, ये स्थिति P है, जहां यहाँ कहाँ से कहाँ तक होगा, P किसके किसके बीच में होगा, B और C के बीच में हम मान लेते हैं कि ये बिंदु कहाँ है P, और ये जो डिस्टेंस है वो क्या है X, जहां पे BP बराबर X, क्योंकि यहीं से गति करेगा, ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे गति करना शुरू करेगा। अब क्या-क्या इस पर बल क्रियाशील हो रहे हैं, तो M पर निम्न या P पर निम्न बल कार्य करते हैं, कार्य करते हैं। M के कारण, M के कारण सबसे पहले तो इसका भार, भार लगेगा, और मान लेते हैं भार क्या है, M into जी नीचे की ओर। ठीक है, उसके बाद तनाव, फिर क्या लगेगा, तनाव लगेगा, क्योंकि प्रत्यास्थ डोरी है, तनाव। तो तनाव किसके बराबर होता है, हुक के नियम से, तनाव T किसके बराबर होता है, सबसे पहले तो प्रत्यास्थता गुणांक, उसके बाद जितना एक्सटेंशन हुआ है और जितना ओरिजिनल लंबाई थी। ठीक है, एक्सटेंशन क्या है, B तो ऑलरेडी एक्सटेंड किया हुआ है, X भी साथ में एक्सटेंड किया हुआ है, तो टोटल क्या हो जाएगा, B upon X। और ओरिजिनल लंबाई कितनी थी, प्राकृतिक लंबाई डोरी की A, यह आ जाएगा A। ये कहाँ लगेगा, ऊपर की ओर। ठीक है, ऊपर की ओर लगेगा, क्योंकि हमेशा तनाव क्या करेगा, उसको ऊपर खींचने की कोशिश करेगा। ठीक है, जैसे रबर बैंड को हम खींचते हैं तो तनाव क्या करता है, उसको वापस उसके डायरेक्शन में लाने की कोशिश करता है या ओरिजिनल शेप में लाने की कोशिश करता है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इसका इक्वेशन निकालेंगे। तो गति का समीकरण, हाँ, गति का समीकरण क्या होगा? गति का समीकरण हो जाएगा भार m गुणित त्वरण d by D T square बराबर, ठीक है। अब इसमें क्या बल लग रहे हैं? सबसे पहले भार लग रहा है एम जी माइनस क्या लग रहा है भाई, इसको m दोनों एक जैसा बनाएँ, m को दोनों एक जैसा बनाते, ठीक है, एक कैपिटल एक स्मॉल नहीं बनाते तो कंफ्यूजन होगी। भार एम जी और भार कैपिटल एम जी और माइनस क्या होगा, तनाव B plus X upon A. तो यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। अब यहाँ से हम क्या ले सकते हैं, ऊपर देखिए हमने एक इक्वेशन निकाले थे साम्यावस्था की स्थिति में, ये हमने नहीं निकाला है ना, तो यहाँ पर साम्यावस्था की स्थिति में भी हम निकालेंगे, ये चीज़ हमको मिल गई है। दूसरा यहाँ पर देखिए पुनः पुनः साम्यावस्था की स्थिति में पुनः जब डोर पर केवल m भार लटका है, भार लटका है, ठीक है, डोर पर केवल m भार लटका है यदि मान लेते हैं, तब उस स्थिति में हमारे पास क्या होगा कि बिंदु B पर जो है, जो भार लगेगा ये वाले चित्र के हिसाब से, इस वाले चित्र के हिसाब से ये कैसा होगा, ये होगा भार, क्योंकि साम्य अवस्था है, इसका मतलब ये भार को क्या कर लेगा, ये इक्वेट कर लेगा किससे, तनाव से। तो तनाव का समीकरण लैम्डा एक्सटेंशन, एक्सटेंशन यहाँ पर कितना है, एक्सटेंशन है कितना बी, और ओरिजिनल लंबाई कितनी थी ए, तो यहाँ आ जाएगा बी अपॉन ए, ठीक है। इस तरीके से हम ये सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू निकाल लीजिए, लैम्डा की वैल्यू क्या हो जाएगी, लैम्डा की वैल्यू हो जाएगी M G into A upon B, ठीक, इसको यहाँ रखते हैं तो यहाँ से आ जाएगा M D square X by D T square is equals to M G minus M G A upon B और B plus X into A. तो देखिए क्या क्या हो रहा है, यहाँ से एम जी बाहर निकल जाएगा, अंदर आ जाएगा आपके पास वन माइनस ए से ए कैंसिल हो गया, B into B plus X, इस तरीके से हमको मिला। तो एम से क्या हो जाएगा, एम भी कैंसिल हो जाएगा, एम से क्या हो जाएगा, एम भी कैंसिल हो जाएगा, यानी क्या मिला, D square X by D T square is equals to G one minus one minus X upon B. ठीक है, तो वन से वन भी कैंसिल हो गया, बचा कितना आपके पास, d square x by d t square is equals to minus g upon B x. इसको इक्वेशन दीजिए नंबर दो, और आप देख सकते हैं कि ये किसके, किसका इक्वेशन बन गया, ये बन गया आपका सरल आवर्त गति का समीकरण। किसका समीकरण बन गया ये, सरल आवर्त, सिंपल हार्मोनिक मोशन का समीकरण है। इसकी तुलना करेंगे आप d square x by d t square is equals to minus mu x से तुलना करेंगे तो आपको ये म्यू यहाँ से मिल जाएगा। ठीक है, ये आपको मिला। अब इसको हम क्या करते हैं, जैसा हम हमेशा सॉल्व करते हैं, इसको किसमें चेंज करेंगे, v में चेंज करेंगे। याद रखिएगा d square x by d t square, इसको मैंने आपको बताया था पिछली क्लास में भी कि इसको क्या लिख सकते हैं, v d v by d t लिख सकते हैं। ठीक है, v into d v by d t हम लिख सकते हैं। तो इसको यहाँ चेंज करने पर ये हो जाएगा v d v by d t is equals to minus g upon b x, या फिर हम इसको लिख सकते हैं इस तरीके से, v d v को हम क्या लिख सकते हैं, v d v जो है इसको लिखा जा सकता है d बाई डी एक्स, ये डी टी नहीं आएगा, ये x आएगा, d by d x v square by two is equals to minus g upon b x. तो जब हम इंटीग्रेट करेंगे तब यह आ जाएगा कैसा, v square by two is equals to minus g upon b x square by two plus c one, ये मिला हमको। और टू को एडजस्ट करने के बाद हमको इक्वेशन मिल जाएगा v square is equals to minus g upon b x square plus c, जहाँ पे c किसके बराबर हो गया, टू सी वन के बराबर हो गया। ठीक है, ये हमको मिला। अब इस तरीके इस पर इस पर देखिए क्या मिलेगा आपको, इस पर हमको मिल जाएगा बिंदु C का मान निकालने के लिए हम पुट करेंगे कि जब स्टार्ट होता है, जब जब हमारा कण जब गिरता है इनिशियली, इनिशियली यहाँ गिरता है और दिया क्या हुआ है कि विराम से गिर रहा है, विराम अवस्था से एम डैश नीचे गिरता है। विराम मतलब क्या कि कोई चेंज नहीं होगा पोजीशन में, तब v बराबर ज़ीरो और x बराबर c, यानी बिंदु c से शुरू होता है गिरना, तो यहाँ पे v बराबर ज़ीरो आएगा, तो क्या हो जाएगा zero is equals to minus g upon b, यह आ गया c square plus capital C, यानी कि कैपिटल C का मान मिला minus g upon b c square, यह आ जाएगा प्लस। ठीक है, अब इसको मान रखने पर हमको मिल जाएगा ये, इसको वापस इसमें रखते हैं इस इक्वेशन में, तो यह हो जाएगा v square is equals to minus g upon b x square plus g upon b c square, ये मिला। यानी कि v square का मान है, v square का मान हो गया कितना? G upon B C square minus x square ठीक है? इस तरीके से। यानी हम रख सकते हैं v is equals to plus minus root of g upon b c square minus x square या फिर d by d x d sorry ये होगा d x by d t is equals to root of root of g upon b c square minus x square और हम कौन सा साइन लेंगे? माइनस। हम क्या करते हैं? हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि जैसे जैसे t बढ़ता है बढ़ता है, x घटता है, x घटता है। इसका मतलब क्या होना चाहिए? डिफ्रेंशिएशन कैसा आना चाहिए? निगेटिव या निगेटिव साइन रहेगा। ठीक है, ऋणात्मक चिन्ह ले रहे हैं। तब हम क्या कर सकते हैं? अलग अलग कीजिए इसको, तो वेरिएबल सेपरेबल कर दीजिए। तो यहाँ से आपका आ जाएगा d t is equals to minus b upon g d x upon c square minus x square. किसमें? रूट में। इसमें आएगा ये रूट में आएगा। ओके, अब इसको इंटीग्रेट करेंगे समाकलन करने पर, समाकलन करने पर करने पर तो t बराबर कितना आएगा? Minus root b by g. ये हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा? ये कॉस इनवर्स, कॉस इनवर्स और माइनस को हमने इसमें इक्वेट कर दिया तो ये प्लस हो जाएगा cos inverse x upon c और ये ले लेते हैं सी टू। ठीक है, कांस्टेंट क्या लिए सी टू। अब इसी तरीके से जब शुरुआत होती है तो शुरुआत होती है यानी टी बराबर ज़ीरो पे हमारा कण कहाँ था? सी पर था, यानी डिस्टेंस कितना था? स्मॉल सी। तो यहाँ आ जाएगा टी बराबर ज़ीरो पर सी जो है या एक्स बराबर क्या है? स्मॉल सी है। तो यहाँ से आपको मिला कितना मिल गया? Zero is equals to root of b upon g cos inverse one plus c two. यानी सी टू किसके बराबर हो जाए? कॉस इनवर्स वन क्या होता है? ज़ीरो, यानी सी टू बराबर हो गया ज़ीरो। यानी आपको मिला यहाँ से t is equals to t is equals to root b upon g cos x upon c. Okay, तो यहाँ से हम x का मान निकालते हैं तो ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा cos x upon c is equals to t root b by g, यानी कि x upon c is equals to cos inverse t root b upon g, यानी कि x is equals to c cos inverse t Root B upon G ये मिला हमको, ठीक है। यानी अभिष्ट दूरी जो है हमारी, ये x, ये हमारा टोटल निकल गया कि दूरी कहाँ तक होगी। हमको पूछा यही है कि t समय के पश्चात दर्शाइए कि डोर के ऊपर सिरे से m की दूरी, यानी क्या ऊपर का सिरा क्या है, O, O से कहाँ तक की दूरी, P तक की दूरी, O से P तक की दूरी। तो क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, सबसे पहला तो क्या है, O से P तक की दूरी हमको निकालनी है। तो t समय के पश्चात, t समय के पश्चात दूरी जो होगी वो क्या है, वो क्या है, OP। OP किसके बराबर है, OA plus AB plus PB, ठीक है, ये दूरी है। तो OA कितना है, A, AB कितना है, B, और PB यानी X, ये X है, यानी कितना आया, A plus B plus C cos in cos, अच्छा कॉस इनवर्स था ना, तो यहाँ इनवर्स क्यों लगेगा, कॉस इनवर्स ऑलरेडी था, मैंने गड़बड़ कर दी है। देखिए ये कॉस इनवर्स था, ये क्या जाएगा कॉस इनवर्स, तो यहाँ पे इनवर्स हट जाएगा, ये ये मिट गया, ये मिट गया, ठीक है। और देखिए ये आ जाएगा आपका, आ जाएगा cos root B upon G T, ये आपका क्या हो गया आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से सवाल बनेगा। अगेन करना क्या है आपको, सेम चीज़ें करनी है, लगभग सारी जगह एक जैसा ही आपको प्रोसेस करना है। यदि प्रत्यास्थ डोरी दी हुई है, VERTICAL ELASTIC STRING दिया हुआ है, तो करना यही है आपको। सबसे पहले एक्सटेंशंस निकालिए, सारे एक्सटेंशन निकाल के हमको क्या लगा देना है, हुक का नियम लगाना। देखिए दोनों जगह हुक का नियम लगा है, ये भी हुक का नियम है, ये भी हुक के ही नियम से आया हुआ है, ठीक है। और फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, इक्वेशन लिखेंगे, भार गुणित त्वरण बराबर बलों का डिफरेंस। तो बल क्या होता है, सबसे पहले तो कण का भार, ये कहाँ लगेगा, नीचे की ओर, और उसमें माइनस करेंगे, उसमें क्या माइनस करेंगे हम, लैम्डा, जो भी आपका हुक के नियम से जो तनाव आया हुआ है उसको हम माइनस करेंगे, क्योंकि तनाव कहाँ लगता है, गति की दिशा के विपरीत यानी ऊपर की ओर, और mg कहाँ लगता है, नीचे की ओर, पॉजिटिव डायरेक्शन हम मान के चलेंगे। तो ये आपका क्या होगा, यहाँ से सॉल्व करके आपको इसको किसके फॉर्म में लाना है, सिंपल हार्मोनिक मोशन के इक्वेशन के फॉर्म में लाना है। ये आ गया तो यहाँ से सारी चीज़ें निकल जाती हैं, आवर्तकाल निकल जाता है। आवर्तकाल कैसे निकालते हैं, आवर्तकाल जो हमारा होता है, आवर्तकाल ये होता है हमारा Two pi upon root mu. Root mu मतलब जो भी x के साथ लगा हुआ है माइनस के साइन को छोड़ के, तो ये म्यू हमारा पूरा यहाँ आ जाएगा और ये आपका क्या हो जाता है, आवर्तकाल। फिर सॉल्व करने के लिए जनरली इसको इसी तरीके से बनाते हैं, इसको v और x के फॉर्म में ले जाते हैं, वेरिएबल सेपरेबल से ये सॉल्व हो जाता है और v square के रूप में आता है और ये दो स्क्वायर के माइनस के रूप में जब भी आएगा तब ये आपका ऑलमोस्ट आंसर हो जाता है। इस चीज़ को याद रखना है आपको, ठीक है। तो इस पूरे चैप्टर में यही चीज़ें पूछता है। सबसे पहले तो आवर्तकाल पूछेगा, मेनली आपको इक्वेशन लाने के लिए बोलेगा, इक्वेशन आ गया तो उससे क्या निकल जाएगा, आवर्तकाल। इस इक्वेशन को आप चेंज करेंगे किसमें, v के रूप में, तो निकल जाएगा वेग का समीकरण। वेग को आप लिखेंगे dx by D T और फिर से इंटीग्रेट कर देंगे तो आपको t यानी समय पे चली गई दूरी या दूरी किसी समय पे आपको मिल जाएगी, x का समीकरण भी यहाँ से मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये सरल है। करना क्या है, डिफ्रेंशिएशन, इंटीग्रेशन, नाम बस दिया हुआ है कि ये किससे जुड़ा हुआ है, प्रत्यास्थ डोरी से जुड़ा हुआ है। तो आपका चैप्टर यहाँ पर आज क्या हो गया, खत्म हो गया, ठीक है। और कल अगले क्लास में मिलेंगे। Good day.